नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj फिर से आप सभी का अपने इस उत्तराखंड कंपटीशन एग्जाम के चैनल पर स्वागत करता हूँ और आप सभी को आपकी भविष्य की परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ। भारत एक सामान्य परिचय पर मैंने एक वीडियो पहले अपलोड किया है। आज मैंने आ, उसका दूसरा भाग मैं आपके सम्मुख लेकर आया हूँ। भारत एक सामान्य परिचय का दूसरा भाग मैं आज आपके सामने प्रस्तुत करूँगा और बची हुई भारत से संबंधित जानकारियाँ हम लोग आज डिस्कस करेंगे। इससे तो इससे पहले मैंने आपको पिछले वीडियो में जो जानकारी दी थी उसको एक बार हम देख लेते हैं। देखिए, मैंने पिछले वीडियो में आपको ये जोन्स के बारे में बताया था और यहाँ ये देखिए जोन्स, उसमें सम्मिलित राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। और इसके बाद मैंने आपको चार बिंदुओं के बारे में बताया था जो चारों दिशाओं पर हैं और ये महत्वपूर्ण बिंदु। और इसके अलावा सीमाओं के बारे में बताया था और उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम की लंबाई के बारे में बताया था, तटरेखाओं के बारे में बताया था, आकार एवं भौगोलिक संरचना और पौराणिक बिंदु हमने डिस्कस किए थे। आज हम आगे चलते हैं। तो भारत एक सामान्य परिचय भाग दो, इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं को हम जानेंगे। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। लगभग 30 डिग्री सेल्सियस के देशांतरी विस्तार के कारण देश को दो समय मेखलाओं में बांटा जा सकता है, परंतु इस समस्या का समाधान बयासी डिग्री तीस डैश पूर्वी देशांतर रेखा को भारतीय मानक समय के निर्धारण हेतु मानक यामोत्तर स्टैंडर्ड मेरिडियन के रूप में मानकर लिया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, कुछ स्रोतों में इसे इलाहाबाद के नैनी को भी बताया गया है, से होकर गुजरती है। यह मानक समय रेखा भारत के उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एवं आंध्र प्रदेश राज्यों से होकर गुजरती है। भारतीय मानक समय रेखा ग्रीनविच समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे रहती है।
देश की सबसे पूर्वी व सबसे पश्चिमी देशांतर रेखाओं के मध्य लगभग 30 डिग्री का अंतर होने के कारण सुदूर पूर्वी व सुदूर पश्चिमी भागों के समय में लगभग दो घंटे का अंतराल होता है। तो ग्रीनविच रेखा, ये मानक समय रेखा और ग्रीनविच समय अंतराल के का जो अंतर है वो भारतीय मानक समय रेखा ग्रीनविच समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे रहती है और देश की पूर्वी व सबसे पश्चिमी देशांतर रेखाओं के मध्य लगभग तीस डिग्री का अंतर होने के कारण सुदूर पूर्वी व सुदूर पश्चिमी भागों के समय में लगभग दो घंटे का अंतराल पाया जाता है। ठीक है, और जो आ, मानक यामोत्तर के रूप में मानकर जो लिया गया है भारतीय मानक समय के निर्धारण हेतु, तो जो कि मिर्जापुर, जो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर और कुछ स्रोतों में इसे इलाहाबाद के नैनी को भी बताया गया है। यह जो यामोत्तर है या जो यामोत्तर रेखा है वह आ, मिर्जापुर से होकर गुजरती है और कुछ स्रोतों में इसे इलाहाबाद के नैनी को भी नैनी के इलाहाबाद के नैनी नामक स्थान को भी बताया गया है जहाँ से ये यामोत्तर रेखा गुजरती है। इसी के आधार पर समय का निर्धारण किया जाता है। आगे चलते हैं, कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं। देखिए, पहला बिंदु है कर्क रेखा। महत्वपूर्ण बिंदु, कर्क रेखा तेईस डिग्री तीस डैश उत्तरी अक्षांश देश के कुल आठ राज्यों गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है ये, हमेशा परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है और कभी-कभी कौन-कौन से राज्यों से होकर गुजरती है, या कुछ बीच में राज्यों के विकल्प दे दिए जाते हैं कि इनमें से गुजरती है या नहीं। तो कर्क रेखा देश के कुल आठ राज्यों से गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है। ठीक है, और कर्कवृत्त भारत के बीचों बीच या मध्य होकर जाता है। आगे चलते हैं, मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा आपस में एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटती हैं। देखो महत्वपूर्ण पॉइंट है ये भी। जो मानक समय रेखा है, जिसके जो आ, मानक समय रेखा जिसके आधार पर समय का निर्धारण होता है, जो मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा आपस में एक दूसरे को छत्तीसगढ़ पर, जो छत्तीसगढ़ जो प्रदेश है, छत्तीसगढ़ में काटती हैं।
आगे चलते हैं। भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके नाम पर किसी महासागर, हिंद महासागर का नामकरण किया गया है। ठीक है, जो हिंद महासागर और हिंदुस्तान, ये नाम तो हिंदुस्तान के नाम पर ही इस महासागर का नाम हिंद महासागर और अंग्रेजी में इसे इंडियन सी कहते हैं। तो भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके नाम पर किसी महासागर का नामकरण किया गया है, जिसे हम हिंद महासागर कहते हैं। अगला पॉइंट है, भारत के भारत के पूर्वी और पश्चिमी घाट नीलगिरी में आकर मिलते हैं। ठीक है, तो भारत के पूर्वी और पश्चिमी घाट कहाँ पर आके मिलते हैं? नीलगिरी में आकर मिलते हैं। अब देखिए आगे चलते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान और सबसे छोटा राज्य गोवा है। ठीक है, ये गोवा है, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान और सबसे छोटा राज्य गोवा है। ठीक है, गोवा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान और सबसे छोटा राज्य गोवा है। अगला पॉइंट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर तथा सबसे छोटा लक्षद्वीप है। ठीक है, तो तो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है वो जम्मू कश्मीर है और चूँकि जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर और लद्दाख नामक दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया है, तो अब की स्थिति यह है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर तथा सबसे छोटा लक्षद्वीप है। अगला बिंदु है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश और सबसे छोटा राज्य सिक्किम है। ठीक है, तो ये बीच के तीन पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है। सब जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश और सबसे छोटा राज्य सिक्किम है, यानी उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे अधिक और सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम है। अगला पॉइंट है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली तथा सबसे छोटा लक्षद्वीप है। तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे अधिक जनसंख्या दिल्ली की है और सबसे कम जनसंख्या लक्षद्वीप की है केंद्र शासित प्रदेशों में। आगे चलते हैं, दमन एवं दीव के बीच खंबात की खाड़ी अवस्थित है। ठीक है, दमन एवं द्वीप जो द्वीप हैं उनके मध्य खंबात की खाड़ी अवस्थित है। ठीक है, आगे चलते हैं। उत्तर पूर्वी राज्यों अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड एवं त्रिपुरा को सात बहनों की संज्ञा दी जाती है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट। उत्तर पूर्वी राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड एवं त्रिपुरा को सात बहनों की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, अगला पॉइंट, भारत के राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा सर्वाधिक आठ सर्वाधिक सर्वाधिक राज्यों से जुड़ी हुई है। उत्तर प्रदेश की सीमा कुल आठ राज्यों एवं एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से जुड़ी हुई है, जिसमें सर्वाधिक सीमा मध्य प्रदेश से एवं सबसे कम सीमा हिमाचल प्रदेश से संलग्न है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि भारत के राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा सर्वाधिक राज्यों से जुड़ी हुई है। उत्तर प्रदेश की सीमा कुल आठ राज्यों एवं एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से जुड़ी हुई है, जिसमें सर्वाधिक सीमा मध्य प्रदेश से एवं सबसे कम सीमा हिमाचल प्रदेश से संलग्न है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये बिंदु आपको रुचिकर लगे होंगे। हम आगे चलते हैं। यहाँ विश्व के मानचित्र में आप देखिए, ये जो रेखा दिखाई गई है, ये जो ये रेखा दिखाई गई है, ये कर्क रेखा है। कर्क रेखा, आप इस कर्क रेखा को देख सकते हैं। उत्तरी अमेरिका का दक्षिणी भाग से होती हुई और अफ्रीका के उत्तरी भाग, अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी भाग से होती हुई यहाँ दक्षिण एशियाई भाग में भारत के मध्यवर्त मध्यवर्ती भाग से, बिल्कुल भारत के मध्य से होकर ये गुजरती है और यहाँ दक्षिण पूर्वी चीन से होकर आगे चली जाती है। ठीक है, तो आप इस कर्क रेखा को विश्व के मानचित्र में देखिए, जो कि भारत के बिल्कुल मध्य से होकर गुजरती है। आप यहाँ देखिए, ये कर्क रेखा गुजरात से ये बंगाल तक, उड़ीसा और उड़ीसा तक, बंगाल तक ये जाती है और यहाँ मिजोरम तक, त्रिपुरा, मिजोरम ये प्रदेशों को ये छूती है। इनके बारे में अभी आगे देखेंगे। तो ये है कर्क रेखा की स्थिति विश्व के मानचित्र में। आगे चलते हैं। यहाँ आप देखिए, हमने भारत के मानचित्र को लिया है। इसमें कर्क रेखा जिन राज्यों से होकर गुजरती है उन राज्यों को दिखाया गया है। आप देखिए यहाँ ये इस कर्क रेखा को इससे दिखाया गया है। ये देखिए आप, कर्क रेखा को दिखाया गया है और बीच में राज्यों को दिखाया गया है जिनसे ये गुजरती है। तो इसमें देखिए, गुजरात एक, राजस्थान दो, मध्य प्रदेश तीन, झारखंड ये और छत्तीसगढ़ चार, झारखंड पाँच और पश्चिम बंगाल छः, यहाँ पर देखिए ये त्रिपुरा सात और मिजोरम आठ। तो आठ भारत के आठ प्रदेशों से होकर यह कर्क रेखा गुजरती है। इसका एक, इसको ऐसे प्रदर्शित किया गया है। यहाँ पर देखिए ये गुजरात है और राजस्थान, तो राजस्थान का ये छोटा सा भाग यहाँ पर ये, ये राजस्थान है और राजस्थान का छोटा सा भाग ये कर्क रेखा के पास से होकर जा रहा है। और यहाँ पर मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश तो पूरा मध्य से होकर ये कर्क रेखा जा रही है। उसके बाद यहाँ पर झारखंड के मध्य से होकर जा रही है, ये झारखंड का एरिया है। और यहाँ पर ये छत्तीसगढ़ है, छोटा सा बीच में छत्तीसगढ़ का भाग है ये, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर पश्चिम बंगाल, ठीक है, इस यहाँ से भी ये रेखा जा, ये जा रही है, त्रिपुरा और यहाँ पर ये मिजोरम। तो कुल मिला के एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो कुल आठ राज्य, ठीक है, कुल आठ राज्य हैं जिनसे आ, कुल आ, आठ राज्य हैं जिनसे कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है, आठ राज्य कर्क रेखा, ठीक है, आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। ये परीक्षा में बहुत पूछे जाते हैं और राज्यों के नाम भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको आ, समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। यहाँ फिर से उन आठ राज्यों को दिखाया गया है जो कि कर्क रेखा जिनसे होकर गुजरती है। आप देखिए गुजरात, ठीक है, यहाँ दिखाया गया है गुजरात। उसके बाद राजस्थान, फिर ये गुजरात के बाद राजस्थान, ये राजस्थान, ये मध्य प्रदेश, ठीक है, और मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ ये है, और छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़, उसके बाद झारखंड है, पश्चिम बंगाल का एरिया है, ठीक है, और ये छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उसके बाद त्रिपुरा, त्रिपुरा और मिजोरम, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है। तो इस, इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ राज्य इस तरीके से यहाँ पर हैं। तो ये गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, तो आठ राज्यों से ये आ, कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है, कर्क रेखा। एक बार फिर से देख लीजिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़, उसके बाद झारखंड, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के बाद त्रिपुरा और त्रिपुरा के बाद मिजोरम, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं इनको। आगे चलते हैं, कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं हम। भारत में नौ राज्यों तथा चार केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाएँ समुद्री तटरेखा से लगी हैं। देखिए सब, क्योंकि भारत के भारत एक प्रायद्वीप है, भारत के जो दक्षिण पूर्वी और दक्षिण पश्चिमी भाग है और दक्षिणी भाग है, वह तीन ओर सागरों से घिरा है। और इस इन तो इस भाग में नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाएँ समुद्री तटरेखा से लगी हैं, जिसमें गुजरात की समुद्री तटरेखा सबसे लंबी है। यह प्रश्न कई बार उत्तराखंड पीसीएस में और अन्य परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है, तो सबसे लंबी तटरेखा है गुजरात की है, ठीक है, सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की है तथा सबसे छोटी समुद्री तटरेखा वाला राज्य गोवा है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की और सबसे छोटी समुद्री तट तटरेखा गोवा की है। उन्नीस राज्य एवं चार केंद्र शासित प्रदेश स्थलरुद्ध लैंडलॉक्ड हैं। इसमें से पाँच राज्य पाँच राज्य हरियाणा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश और झारखंड एवं दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एवं चंडीगढ़ ऐसे हैं जिनकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करती। देखिए यहाँ पर लैंड लॉक्ड है, आप शब्द से दे, शब्द से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चारों ओर से स्थल से घिरे हुए हैं, ठीक है, चारों ओर से किसी समुद्र से या जलीय सीमा से ना घिरे हुए बल्कि स्थल से घिरे हुए, यानी स्थलरुद्ध लैंड लॉक्ड हैं। तो 19 राज्य एवं चार केंद्र शासित प्रदेश बिल्कुल स्थलरुद्ध हैं, यानी लैंड लॉक्ड है, चारों ओर स्थल सीमा से घिरे हुए हैं। इनमें से पाँच राज्य हरियाणा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश तथा झारखंड एवं दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एवं चंडीगढ़ ऐसे हैं जिनकी सीमाएँ अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करती, ठीक है। तो ये बिल्कुल अंदर हैं, किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को भी इनकी तटरेखा या इनकी सीमा किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को भी स्पर्श नहीं करती, ये बिल्कुल भारत के अंदर है, ठीक है। तो 19 राज्य एवं चार गुजरात के समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है, सबसे छोटी समुद्र तट रेखा गोवा की है। 19 राज्य एवं चार केंद्र शासित प्रदेश स्थलरुद्ध या लैंड लॉक्ड हैं। इसमें से पाँच राज्य हरियाणा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश और झारखंड एवं दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एवं चंडीगढ़ ऐसे हैं जिनकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करती, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं। राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है, ठीक है। पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है, जिसके अंतर्गत यनम, आंध्र प्रदेश, कराईकल, तमिलनाडु, माहे, केरल तथा मूल पुदुचेरी को सम्मिलित किया गया है, ठीक है। तो राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है, जिसके अंतर्गत यनम आंध्र प्रदेश में, कराईकल तमिलनाडु, माहे केरल तथा मूल पुदुचेरी को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब समुद्री तटरेखा वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो जो समुद्री तटरेखा पर स्थित हैं वे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कौन-कौन से हैं? तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। ये राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव और पुदुचेरी, ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। तो यहाँ आप भारत के मानचित्र को देखिए तो इसमें हम जो बिंदु हमने पहले डिस्कस किए हैं उनको देखते हैं। अब जो बिंदु हमने यहाँ डिस्कस किए हैं कि नौ राज्यों के शासित, जो नौ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाएँ समुद्री तटरेखा से लगी हैं, तो हम समुद्री तटरेखा को देखेंगे आप। तो यहाँ देखिए आप, भारत के मानचित्र में हम समुद्री तटरेखा पर स्थित राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की स्थिति को जानने का प्रयत्न करेंगे। आप यहाँ देखिए, इस मानचित्र को देखिए, इसमें जो समुद्री तटरेखा पर स्थित राज्य हैं उनको आप देखिए। तो इसमें है, यहाँ देखिए आप गुजरात जो कि समुद्र तटरेखा पर स्थित है, उसके बाद महाराष्ट्र जो कि समुद्री तटरेखा पर स्थित है, उसके बाद आप कर्नाटका को देख सकते हैं, गोवा, यहाँ पर आप गोवा देखिए, गोवा को भी एक राज्य माना जाता है जिसकी राज, राजधानी पणजी है, तो ये भी समुद्री तटरेखा पर स्थित है। कर्नाटका समुद्री तटरेखा पर स्थित है और उसके बाद केरला जो कि समुद्री तटरेखा पर स्थित है, केरला, उसके बाद तमिलनाडु जो कि समुद्री तटरेखा पर स्थित है, तमिलनाडु के बाद है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो कि समुद्री तटरेखा पर स्थित है, आंध्र प्रदेश, उसके बाद उड़ीसा, आंध्र प्रदेश यहाँ तक जाता देखिए, अमरावती यहाँ तक जाता है ये, ठीक है। उसके बाद उड़ीसा, ये भी समुद्री तटरेखा पर स्थित है और उड़ीसा के बाद सबसे अंतिम में वेस्ट बंगाल यानी पश्चिमी बंगाल। तो कुल मिलाकर ये समुद्री तटरेखा पर स्थित राज्य एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ राज्य हैं, ठीक है। तो समुद्री तटरेखा पर स्थित आप देखिए राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल यानी पश्चिमी बंगाल, ये राज्य, ये नौ राज्य हैं जो कि समुद्री सीमा पर स्थित हैं, समुद्री तट समुद्री तट रेखा पर स्थित हैं, ठीक है। अब देखते हैं केंद्र शासित प्रदेशों को जो कि समुद्री तटों पर स्थित है। तो इसमें पहला है, यहाँ देखिए आप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो कि समुद्री तट पर स्थित है। और उसके बाद लक्षद्वीप, लक्षद्वीप को आप यहाँ आइए, ये लक्षद्वीप को दिखाया गया है। लक्षद्वीप के बाद दादरा एवं नगर हवेली, दादरा एवं नगर हवेली यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक। दादरा एवं नगर हवेली को देखिए आप। और इसके बाद देखिए दादरा एंड नगर हवेली यहाँ पर है, ये दिखा रखा है। और उसके बाद दमन और दीव, तो द, दमन और दीव, जो दमन और दीव हैं उसको यहाँ पर दिखा रखा है, दमन दीव को, और दादरा एवं नगर हवेली को यहाँ पर दिखा रखा है। और उसके बाद पुदुचेरी, पुदुचेरी जो कि तीन राज्यों से लगा हुआ है, पुदुचेरी यहाँ भी है, यहाँ भी और यहाँ भी, ठीक है। तो इन ये केंद्र शासित प्रदेशों की स्थिति इस प्रकार से है, आप इसको देख सकते हैं। तो केंद्र शासित प्रदेश और तटरेखा वाले राज्य, तो केंद्र शासित प्रदेश हैं लक्ष्य अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप और दादरा एवं नगर हवेली और दमन एवं दीव और पुदुचेरी, ठीक है। तो ये थे तटरेखा वाले राज्य और तटरेखा वाले केंद्र शासित प्रदेश। तो नौ तटरेखा वाले राज्य हैं और चार तटरेखा वाले केंद्र शासित प्रदेश हैं। नौ तटरेखा वाले राज्य और चार तटरेखा वाले केंद्र शासित प्रदेशों की स्थिति है जो यहाँ पर हम देख सकते हैं। आगे चलते हैं।
अब हम आते हैं दिल्ली, दिल्ली पर आते हैं हम। दिल्ली देखिए, दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्र को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहा जाता है, एनसीआर, ठीक है। तो उसमें कितने ज़िले आते हैं, कितने कौन-कौन से राज्य आते हैं, उनको देखते हैं हम। दिल्ली से संलग्न राज्य, एनसीआर में सम्मिलित ज़िले, ठीक है। तो एनसीआर राज दिल्ली के आसपास का जो क्षेत्र है, राष्ट्रीय, जिसे हम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र या एनसीआर कहते हैं, उसमें देखिए हरियाणा और उत्तर दिल्ली के अलावा दिल्ली के आसपास के हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कुछ ज़िले सम्मिलित हैं, जिनके बारे में हम जानेंगे। तो हरियाणा के हरि पहले हम हरियाणा के बारे में जानते हैं। तो हरियाणा से जो ज़िले दिल्ली एनसीआर में सम्मिलित हैं वो हैं फरीदाबाद, गुरुग्राम, मेवात, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, झज्जर, पानीपत, पलवल, भिवानी, महेंद्रगढ़, जींद, करनाल। और जो उत्तर प्रदेश से एनसीआर में सम्मिलित हैं, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित हैं, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर, शामली, ठीक है। इसके अलावा अलवर जिला राजस्थान का और भरतपुर राजस्थान का भी इस क्षेत्र में सम्मिलित है। एक नोट है, राजस्थान की सीमा दिल्ली से नहीं लगती है, किंतु उसके दो जिले एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन में सम्मिलित हैं। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि राजस्थान की जो सीमा है दिल्ली से नहीं लगती, किंतु इसके दो जिले नेशनल कैपिटल रीजन यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित हैं, और ये जिले हैं अलवर और भरतपुर, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ देखिए ये दिल्ली का मानचित्र है, उत्तरी दिल्ली, देखिए इसमें उत्तरी दिल्ली को देखिए, उत्तर पूर्वी दिल्ली, उत्तर पश्चिम दिल्ली, पश्चिम दिल्ली, दक्षिण पश्चिमी दिल्ली, इस तरीके से दिखाया गया है। और इसके आसपास जो ये दक्षिणी दिल्ली, दक्षिण पूर्वी, इस तरीके से कनाट प्लेस, केंद्रीय दिल्ली, दरियागंज वगैरह, ये इन चीज़ों को आप देख सकते हैं। अब इसकी जो सीमा है, यहाँ देखिए तीन ओर से हरियाणा से लगी हुई है। एक तो यहाँ से ये सीमा हरियाणा से लगी हुई है, और यहाँ से ये सीमा हरियाणा से लगी हुई है, और यहाँ से, तो तीन ओर से हरियाणा से ये सीमा दिल्ली की सीमा लगी हुई है, और एक ओर से उत्तर प्रदेश से लगी हुई है, ठीक है। तो हरियाणा के सर्वाधिक ज़िले एनसीआर में सम्मिलित हैं, और यूपी के ठीक है, तो हरियाणा के तेरह ज़िले एनसीआर में सम्मिलित हैं और उत्तर प्रदेश के आठ ज़िले एनसीआर में सम्मिलित हैं और दो ज़िले राजस्थान के भी हैं। राजस्थान की सीमा दिल्ली से नहीं लगती, लेकिन फिर भी उसके दो ज़िले अलवर और भरतपुर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में सम्मिलित हैं। यहाँ आप देखिए तीन और तीन और तीन दिशाओं की सीमा हरियाणा से है और उत्तर प्रदेश एक ओर से उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है। आगे चलते हैं। देखिए ये है एनसीआर का एरिया। इसमें जो दिल्ली एनसीआर, इसमें जितने भी ज़िले देखिए आप इनको, यहाँ पर ये दिल्ली है और दिल्ली के जो आसपास का है इसको हम दिल्ली एनसीआर कह सकते हैं या एनसीआर, एन सी आर। जो एनसीआर में ये इतने ज़िले ये सम्मिलित हैं जिनको हमने देखा अभी। ये मेरठ से लेकर बागपत, सोनीपत, भिवानी या और फिर उस उनके आसपास के स्थान भी है, फरीदाबाद, रेवाड़ी, अलवर, ठीक है। तो ये दिल्ली है बीच में देखिए, और दिल्ली के आसपास का जो क्षेत्र है उसे हम एनसीआर या राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र भी कह सकते हैं। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, ठीक है। तो दिल्ली के आसपास के जो जितने भी इलाके हैं जिसमें उत्तर प्रदेश और हरियाणा के ज़िले सम्मिलित हैं और मध्य प्रदेश और सॉरी राजस्थान के दो ज़िले इसमें सम्मिलित हैं, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, ये दिल्ली एनसीआर को यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ पर एक झज्जर है। तो ये एनसीआर का एरिया आपने देखा जिसमें उत्तर प्रदेश और हरियाणा के ज़िले सम्मिलित हैं। उत्तर प्रदेश के तेरह, हरियाणा के जिसमें हरियाणा के तेरह और उत्तर प्रदेश के आठ ज़िले सम्मिलित हैं और राजस्थान के दो ज़िले इसमें सम्मिलित हैं, जिनकी स्थिति ये दिल्ली के मानचित्र को देखा आपने और उसके बाद ये एनसीआर का इलाका आपने देखा, ठीक है, जिसके आसपास के ये गाज़ियाबाद है, ठीक है, बुलंदशहर वगैरह है, ये नोएडा वगैरह, ये सब दिल्ली एनसीआर का एरिया है, ठीक है। और जिसमें ज़िले और उनके जो मुख्यालय वगैरह हैं उनके नाम दे रखे हैं पूर्णतः। और दिल्ली एनसीआर पर मैं एक वीडियो स्पेशल बनाऊंगा तो मुझे उम्मीद है कि ये नॉलेज आपको अच्छा लगा होगा, ये ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इसका अध्ययन कीजिए, इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ देखिए ये, और ऐसे ही वीडियो मैं और आपके पास लाता रहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। ये देखिए, यहाँ हमने कर्क रेखा में आठ राज्यों की स्थिति को देखा। ये देखिए, हमने भूमध्य सागर, भूम, ये सॉरी, कर्क रेखा की विश्व के मानचित्र पर स्थिति को देखा, ठीक है। तो भारत एक सामान्य परिचय भाग दो। आ, तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आ, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी की जानकारी आपको अगले वीडियो में दूंगा। और आप कमेंट्स नहीं कर रहे हैं, आप लोग कमेंट्स भी कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, धन्यवाद।